नमस्कार दोस्तों, स्वागत एवं अभिनंदन मेरे YouTube channel पे। तो यदि आपने सपने में जूता चप्पल खरीदते हुए देखा है या फिर आप जूता चप्पल खरीद रहे हैं तो यह सपना स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार से एक बेहद ही जो होता है सामंजस्य, मतलब एक कंफ्यूज्ड सपना है। ये एक मतलब मिला जुला आपको फल देने वाला सपना है। अब आइए इसको हम समझते हैं कि कैसे यह एक सामंजस्य नहीं स्थापित करता है सही और बुरे सपने के बीच। तो देखिए, यदि आपने सपने में देखा है कि आप नए जूते चप्पल खरीद रहे हैं तो यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको यात्रा करनी पड़ सकती है। अब यह यात्रा शुभ भी हो सकती है और अशुभ भी हो सकती है। इस यात्रा का जो मतलब आप ये लंबी यात्रा भी कर सकते हैं और छोटी यात्रा भी कर सकते हैं, तो यह बिल्कुल भी क्लियर नहीं है कि आप कैसी यात्रा करेंगे। लेकिन यह सपना इस बात की ओर सिर्फ संकेत देता है कि हाँ, आपको यात्रा करनी पड़ सकती है। एवं यदि आप सपने में जूते चप्पल की दुकान देखते हैं तो यह भी सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको यात्रा करनी पड़ सकती है। अब यह इस बात पे डिपेंड करेगा कि आप किस प्रकार की यात्रा कर रहे हैं और वह यात्रा आपके लिए शुभ भी साबित हो सकती है और अशुभ भी साबित हो सकती है। मैं बस यही आपको एक उपाय बताना चाहूँगी कि आप अपने इष्ट देवता, आप जिस भगवान को सबसे ज़्यादा मानते हैं, उनसे हाथ जोड़कर निवेदन करिए कि जो भी यात्रा यदि आप करने वाले हैं तो उससे पहले उनको बहुत ही याद करके उनकी पूजा अर्चना करके ही घर से निकलें, तो आपकी यात्रा जो भी रहेगी वो शुभ अवश्य होगी। एवं भगवान जो भी आपके इष्ट देव हैं उनको गुड़ का भोग लगाकर आप निकले अगर आपको कोई भी यात्रा करनी पड़ रही है तो वह यात्रा आपके लिए शुभ साबित होगी। एवं यदि हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को कृपया प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपका सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी पैसा नहीं लगेगा, बल्कि हमें इससे एक प्रोत्साहन मिलता है कि हाँ, हमें और वीडियो बनानी चाहिए। तो कृपया करके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। राधे राधे, आप सभी का मंगल हो।